जी असलाम लेकूं मैं हो राना अद्दान मुदसर पाक्षन प्रॉपर्टी लीडर्स पीपिल से आज आज आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा 250 स्कूर यार्ज के सस्ते तरीन प्लॉट बहरिया टाउन कराची में डिवेलप्पिंट के साथ जो अवेलेबल हैं बहरिया स्पोर्ट सिटी जो विलाज हैं ये उसके बिलकुल साथ जुड़ता हुआ प्रेसिंट है अगर आप मैप को स्टडी करें तो यहां पर आप देखें कि जहां प्रेसिंट 35 में स्पोर्ट सिटी विलाज हैं साड़े 300 गजवले और रफीक रिक्ट स्टेडियम उसके बिलकु और एक और चीज में बताता चलूँ कि यहां पर डिवलेप्मेंट का काम अल्मोस्ट कंप्लीट है बहुत अर्सा पहले जब लोग इस तरफ ट्रेवल करते थे या देखते थे तो कुछ बिलकु हिली एरिया था जिसको क्रॉस करने क्रॉस ना करने की वज़ा से लोग इस ज क्रीब साथ जुड़ते हुए प्लॉट हैं अगर कल को आप लोग फ्यूचर में यहां कंस्क्शन करते हैं तो वह भी इंवेस्मेंट पॉइंट ओफ यू से भी और अगर आप लोग रहाइश के अतवार से यहां बाइंग करके कंस्शन करते हैं तो वह बड़ी अच्छी र वासला कमों भेश तकीब बीश से किलो मेटर का बन जाएगा लेकिन याँ पर डिवेलेप्मेट के साथ किसी भी किसम का कोई लेटी गेशन कोई ऐसा मामला नहीं है और बाउंडरी वाल या डिवैलेपेंट या कोई लीगल इसूस यहांपर किसी किसूम का something issue नहीं है तो लहाज़ा अभी price पे बात कर लेते हैं location के अतबार से जिसी same precinct में आज की date में तकरीबन 27-28 लाख रुपे से onward तकरीबन कोई 30-32 लाख रुपे तक यहाँ आपको plot मिल जाता है और यहाँ किसी किसम की hidden charges कोई pending जो यहाँ पर कोई dues हैं कुछ भी नहीं है routine में transfer fee, tax और commission यह वो तीन चीज़े हैं जो total price के अंदर consider नहीं होती क्योंकि सम्टेम लोग यह समझते हैं या खुद से assume कर लेते हैं कि शायद हमें price proper तरीके से नहीं बताई जा रही जब उसके अंदर कुछ और चीज़ें add-on होंगी तो शायद वो उसकी price total calculation के बाद कुछ और हो जाएगी तो यह चीज़ भी मैं आप लोगों का concept clear कर रहा हूँ कि यहाँ पर transfer fee, tax और commission के इलावा हर तरह के charge इसके अंदर शामिल है बहरिया को हर तरह की payment हो चुकी है अब जब भी आपने deal करनी है आपने account statement को देखते हुए मदे नज़र रखते हुए वहाँ पर किसी किसम का कोई सर्चार्ज या balance कोई due payment नहीं है तो लहाजा आप लोग pricing 32 में investment और future में जाके अगर आप लोग construction भी करना चाहते हैं तो इस अदवार से भी आप लोगों को जुरू यहां बाय करना चाहिए थेंक यूवर मच